हेई, वाइस आप गाईज, दिस इस मंजीत और वेलकम बैक टू माइ अनधर वीडियो आज के हमारी सेकेंड वीडियो है इस स्पीड को लेकर चुकि हमारी तो सुबह की वीडियो थी, वो भी एक ओन हीट बीगल फीमेल की थी तो उस वीडियो का लिंक आप लोग को वीडियो के end screen में मिल जाएगा तो उसे भी जरूर चेक आउट करें तो फ्रेंज, इस वीडियो में हम लोग जिस बीगल के बारे में बात करने वाले हैं यह फीमेल नहीं, बलकि एक मेल है और डोग जो है, वो काफी अच्छी क्वालिटिक है और सबसे अच्छी बात यह है, कि उनर ने इसकी सब भी वेक्षिनेशन भी कम्प्लीट करा रखे है और आइटिंक आप लोग को इसका कार्ड वगरा भी मिल जाएगा यह फीगल एक सेमेडल डोग है वैसे आप लोग को इससे ट्रेंट करने की कोई जोट नहीं पढ़ने वाली विगोस उनर ने इसको बहुत ही अच्छी से ट्रेंट कर रखा है क्योंकि काफी सारी ऐसी चीज़े हैं जो उनर ने इसको काफी अच्छी से सिखा रखी है तो फ्रेंट्स पीगल जो है यह एक मीडियम साइस की डोग बीड है जिने आप लोग कम स्पेस आइमिन छोटे अपार्टमेंट में भी आसानी से रख सकते हो और हाँ दोस्तो जब यह आप लोग इस पीगल को पर्चेस करो तो ओनर से इसके डाइट प्लान के बारे में जरूर कनफर्म कर ले क्योंकि अगर आप लोग इसे ओवर फीडिंग करोगे तो यह काफी जल्दी अपने वेट को फुटोन कर लेते हैं और उसके बाद में यह काफी लेजी हो जाते हैं तो अगर आप लोग इने कम स्पेस वाले घरों में रख रहे हैं तो यह आप लोग की रिस्पोंसिबिलिटी बनती है कि आप लोग इने फोक वगिरा पर लेकर जाएं और इने साथ में फीजिकल एक्सेसाइज भी जरूर कराएं ताकि यह हेल्दी और एक्ट्व बने रहें और यहर पीगल जो हैं फो शोट कोट में होते हैं तो ना तो आप लोग को इनके कोट को मेंटेन रखने की कोई टेंशन रहती है और नाई शेडिंग के टाइम पे आप लोग के घर में जगह जगह हेल्स देखने को मिलेंगे क्योंकि जाजातर प्रोब्लम तब होती है जब डोग्स लोग कोट में होते हैं तो तब उनको मेंटेन रखना काफी मुश्किल होता है उनके कोट को मेंटेन रखना और शेडिंग के टाइम पे तो भाई कहर मत जाता है उनके हेस को लेकर तो यह सब प्रोब्लम आप लोग को इस बीगल के साथ तो देखने को नहीं मिलेंगी बाकी दोस्तों मेरी इंफर्मिशन के अलावा आप लोग और कुछ भी पूछना चाते हैं तो डाइक्ट डोग ओनर से कॉंटेक करके आप लोग डिसकस कर सकते हो ओनरा कॉंटेक नमबर आप लोग को डिसक्रिप्शन बोक्स से मिल जाएगा इस बीगल की एस तो आप लोग को अलड़ी बताई चुका हूँ तो अगर इसकी लोकेशन के बारे में बात करें तो इस डोग को आप लोग चलेंदर पंजाब से पर्चेस कर सकते हो और unfortunately आप लोग को ओनर डिलिवरी प्रोवाइट नहीं करा पाएंगे आप लोग को डायट ओनर के घर जाकरी इस डोग को पर्चेस करना होगा वैसे दोस्तो इस बीगल को पर्चेस करने के बाद आप लोग को इसके उपर कोई भी एक्ष्टा करस नहीं करना पड़ेगा तो फाइल लेकर इसके प्रचेस के बारे में बात करें तो भाई क्वारिटी तो डोग की काफ़ी अच्छी है और उन्हें जो इसके प्रचेस के डिमांड किया तो मिलता है अप लोग से करने हूँ एन इंट्रेस्टिंग वीडियो में सो टेक केर एंड बाबाई